ये कहानी तीन दोस्तों की है, ग्यान, धन और विश्वास. तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे, तीनों में प्यार भी बहुत था, एक बार किसी वजह से तीनों को अलग होना पड़ा, तो तीनों ने एक दूसरे से सवाल किया कि आज के बाद हम कहां मिलेंगे, तो इस पर ग्यान ने कहा, मैं मंदिर, मस्जिद और किताबों में मिलूंगा, धन ने कहा, मैं अमीरों के पास मिलूंगा, विश्वास चुप रहा और कुछ नहीं बोला, जब दोनों दोस्तों ने उससे चुप रहने का कारण पूछा तो विश्वास ने रोते हुए कहा मैं एक बार चला गया तो फिर कभी नहीं मिल पाऊंगा ये छोटी सी कहानी हमें सिखाती है कि ग्यान और धन आप जब चाहे तब प्राप्त कर सकते हैं लेकिन विश्वास एक ऐसी चीज है जो एक बार तूट जाए तो फिर उसका वापस आना बहुत मुश्किल है